कैसे हैं आप? मैं गौरव स्वागत करता हूं आप सबों का आपके इस चैनल AEPS पे। आज महापर्व छठ का भुड़िया रख है और मैं अभी वीडियो बना रहा हूं आप सबों के लिए, क्योंकि आपके पास में समय काफ़ी कम है। आज अपना ये पर्व भी ख़त्म हो गया, अब आप एकदम फुर्सत के साथ, धैर्य के साथ बैठकर जो प्लेलिस्ट बना है 2019-21 बैच का, यानी कि फर्स्ट ईयर का, उसको स्टार्टिंग से अंत तक 2-3 बार बस देख लीजिए। विश्वास कीजिए कि आपके प्रीवियस ईयर में बहुत सारे ऐसे शब्द हैं, बहुत ऐसे क्वेश्चन हैं जिसको आप एक बार देख लीजिएगा तो आपका कॉपी पे आपका हाथ नहीं रुकेगा, आप बस लिखते चलिएगा। चलिए शुरू कर शुरू करते हैं आज का अपना ये टॉपिक, जो कि F10 का, यानी कि पर्यावरण अध्ययन का शिक्षण शास्त्र। आज मैं फिर से आपको बता दूं कि आप में से किन्हें जिससे भी कोई भी PROBLEM है क्वेश्चन में, किसी सब्जेक्ट में, वो मुझे मैसेज कर सकते हैं। और उनको मैसेज कहाँ करना है? व्हाट्सएप पे करना है। नंबर क्या है? 8789666040, या नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल रखा है, आप वहाँ से देखकर मुझे मैसेज कर सकते हैं। कोई भी आपका PROBLEM हो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं। क्लियर है? चलिए तो अपना शुरू करते हैं आज का ये पहला क्वेश्चन। देखिए, पर्यावरण पर्यावरण की अवधारणा को स्पष्ट करें। पर्यावरण कहने का मतलब हो गया अपना इन्वायरमेंट, अपना जो संपूर्ण जीवन है, ठीक है, या हम लोग यूँ कह सकते हैं कि पर्यावरण के बिना अपना जीवन संभव ही नहीं है। पर्यावरण ही एक ऐसा विषय है, एक ऐसा अध्याय है अपने रियल लाइफ का, जिससे जितनी भी विषय है वो सारे का उपज हुआ है। हम इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि पर्यावरण जो है सो एकीकृत विषय है। पर्यावरण के बाद ही सारे विषय सारे विषय इससे छुट छुट कर बाहर निकले, क्योंकि जितना कुछ हम लोग देखते हैं, सीखते हैं, पढ़ते हैं, वो सारा कहाँ का चीज़ है? इन्वायरमेंट का चीज़ है। और इन्वायरमेंट मतलब कि पर्यावरण का अगर हम लोग अध्ययन कर रहे हैं तो हर एक विषय का बेसिक जानकारी हम लोग रखते हैं। क्लियर है? तो यही है इसका पर्यावरण की अवधारणा। तो अवधारणा कहने का मतलब हो गया कि वो क्यों आवश्यक है आपके लिए। आप जैसे पढ़े होइएगा EVS, environmental studies पढ़े होइएगा, वो आप अपने जूनियर लेवल में पढ़िए या सीनियर लेवल में पढ़िए, मगर आपने पढ़ा होगा। तो हम इसका हम लोग को अवधारणा लिखना है, तो इसमें हम लोग कैसे लिखेंगे? देखिए, इतिहास उस बिंदु तक पहुंच चुका है जहां हमें पर्यावरण के प्रभावों के लिए अपने कार्यों को अधिक बुद्धिमत्ता एवं सावधानी से करना होगा। क्लियर है? और इसी पर्यावरण पर हमारा जीवन और समृद्धि भी निर्भर है। ये हो गया इसकी अवधारणा। अब इसमें कुछ पॉइंट होता है, जैसे कि पर्यावरण क्या है, तो जागरूक उत्पन्न करने के लिए है। उसके बाद क्या हो गया अपना संतुलित पूरा संतुलन बनाए रखने के लिए, जनसंख्या नियंत्रण के लिए, प्रदूषण से अवगत कराने के लिए, संरक्षण प्रवृत्ति को समझने के लिए, सहभागिता के लिए, तो ये सारा कुछ अपना क्या है, पर्यावरण का एक अवधारणा ही है। क्लियर है? मानवीय व्यवहार समाज एवं पर्यावरण को किस प्रकार प्रभावित करते हैं? मानवीय व्यवहार करने का मतलब हो गया आपकी आदत। अगर आप गंदगी नहीं फैलाते हैं तो आप पर्यावरण को क्षति नहीं पहुंचा रहे हैं, अगर आप गंदगी फैला रहे हैं तो क्षति पहुंचा रहे हैं। अगर आपका स्वभाव अच्छा है तो आप अपने आसपास में पॉजिटिव चीज़ ला रहे हैं, अगर आपका स्वभाव गंदा है तो आप निगेटिव चीज़ फैला रहे हैं। आज आपका स्वभाव गंदा है, कल होकर आप ही को देखकर आपके बच्चे आपके साथ नकारात्मक व्यवहार करेंगे। तो यही आपको यहाँ पे बताना है कि मानव का व्यवहार समाज और पर्यावरण पे क्या इफेक्ट डालता है। क्लियर है? बालक के विकास पर परिवेश का क्या प्रभाव पड़ता है, लिखें। तो देखिए, इन्वायरमेंट यानी कि आप देखते होइएगा कोई बच्चा गोरा है, कोई सांवला है, किसी का बाल भूरा है, किसी का काला है, किसी का सफ़ेद है, कोई छोटा है, कोई मोटा है, कोई मतलब कि अलग अलग वैरायटी आप देखते हैं। अलग अलग जलवायु के अनुसार अलग अलग वैरायटी उत्पन्न होती है। क्यों होती है? तो वो उसके पर्यावरण पे इफेक्टेड होता है, उसी के अनुसार वहाँ का पैदावार, वहाँ की नस्ल होती है। उस चीज़ को आपको यहाँ पर लिखना है कि हाँ, बालक के परि बालक के विकास पर उसके जो इन्वायरमेंट का है प्रभाव पड़ता है। अब कैसे पड़ता है वो आपको बता देना है। अगर वो गंदा समाज में बालक है तो उसके अंदर नकारात्मक व्यवहार आएगा, अच्छे समाज में है तो सकारात्मक व्यवहार आएगा। बच्चों के परिवेश में विविधताओं की समझ एक शिक्षक के लिए क्यों आवश्यक है? मान लीजिए कि आप क्लास में पढ़ा रहे हैं, ठीक है, अब आपके सामने में कुछ बच्चे ऐसे हैं जो अच्छे समाज से बिलोंग कर रहे हैं, कुछ बच्चे ऐसे हैं जो दलित समाज से बिलोंग कर रहे हैं, कुछ बच्चे ऐसे हैं जो अन्य समाज से बिलोंग कर रहे हैं। अब हर आदमी, हर बच्चे के घर का माहौल अलग-अलग है, हर घर के बच्चे के अभिभावक कार्य अलग-अलग करते हैं, तो सभी की सोच क्या होगी, अलग-अलग होगी। पर एज ए टीचर जब आप पढ़ा रहे हैं तो आपको एक सकारात्मक सोच के साथ सभी बच्चों को एक समान रूप में देखकर ही शिक्षा देना है। आपके लिए सारा बच्चा क्या है, एक समान ही है। क्लियर है? तो उसको आपको यहाँ पर लिखना है। सर्वेक्षण से आप क्या समझते हैं? सर्वेक्षण कहने का मतलब हो गया सर्वे। आप लोग बताइए कि आप में से बहुत लोग अपने स्कूल टाइम में जू में या कहीं भी घूमने गए होइएगा, ठीक है, स्कूल के तरफ से या कॉलेज लाइफ में भी गए होइएगा। तो सर्वेक्षण कहने का मतलब हो गया कि इन्वायरमेंटल स्टडीज में मान लीजिए हम लोग चिड़ियाघर के बारे में पढ़े, किसी पशु पक्षी के बारे में पढ़े, अब बच्चों को हम लोग ले जाकर वहाँ पे विजिट करवाए, बच्चे ने उसे आँखों से आँखों से देखा, तो उनके अंदर में और ज़्यादा रुचि बढ़ेगा, जानने की इच्छा बढ़ेगी, जिज्ञासा बढ़ेगी। तो यही अपना क्या हो गया, सर्वेक्षण हो गया। अब सर्वेक्षण क्या होता है, तो इसमें कुछ सीमाएं होती है, जैसे कि सर्वेक्षण क्या होता है, बहुत खर्चीला होता है, यह प्रयोग में बहुत समय लगता है। सर्वेक्षण के लिए आपको कहीं पे ले जाना पड़ेगा, दिखाना पड़ेगा, समय लगेगा। इस विधि के प्रयोग के लिए पर्याप्त अनुभव भी होना चाहिए, जो आपके टीचर आपको लेके जा रहे हैं उनके पास में अनुभव भी होना चाहिए। और एज ए स्कूल में आप क्या कर सकते हैं, मान लीजिए आपने पढ़ाया आज वृक्षारोपण पढ़ाया, क्लियर है, वृक्षारोपण आपने पढ़ाया और आपने क्या किया कि क्लास के बाहर पार्क में ले जाकर या फिर विद्यालय परिसर के अंदर भी दो चार वृक्ष को कैसे करते हैं, कैसे मिट्टी में बुआई करते हैं, सारा कुछ आपने बताया। तो ये भी अपना क्या है, ये पार्ट ऑफ सर्वे, यानी कि एक सर्वेक्षण का ही पार्ट है। क्लियर है। शिक्षण की प्रोजेक्ट विधि की विशेषताओं की विवेचना करें। प्रोजेक्ट विधि बोले या परियोजना विधि बोले, दोनों क्या होता है, सेम होता है, both are same thing. Project विधि या परियोजना विधि, ठीक। तो देखिए प्रोजेक्ट विधि करने का मतलब हो गया आप अपने स्कूल टाइम में बनाए हुए कोई प्रोजेक्ट विज्ञान मेला के लिए या किसी भी चीज़ के आप एक प्रोजेक्ट बनाए हुएगा थर्मोकोल का मदद से या मिट्टी की मदद से कुछ भी दिखाए हुएगा, गैस का चैम्बर बनाकर, वृक्ष को बचाने का चैम्बर बनाकर, बाढ़ को कैसे हम लोग रोक सकते हैं, डैम बनाना, ये सब आपने क्या किया होगा। तो प्रोजेक्ट विधि में क्या होता है कि आपके पास में एक आपका मार्गदर्शक होता है, टीचर होता है, और एक आप एक आपको आप एक लेते हैं क्या टाइटल एक आप लेते हैं, उसके अनुसार से आपको एक थीम मिलता है, उस थीम पे आप वर्क करते हैं और उसको आप दिखाते हैं, एक प्रोजेक्ट बनाकर दिखाते हैं कि इस प्रकार से करेंगे तो इस प्रकार से ऐसे लाभ होगा, ऐसे नुकसान होगा। तो ये अपना क्या हो गया, प्रोजेक्ट विधि हो गया। गतिविधि किसे कहते हैं, कक्षा के बाहर की जाने वाली किसी एक गतिविधि का उल्लेख करें। मैंने आपको जस्ट अभी सर्वे यानी कि सर्वेक्षण में बताया है कि अगर आप वृक्षारोपण के बारे में क्लास में पढ़ा रहे हैं और उसके बाद आपने जाकर उसका सारा प्रयोग करवाया तो वो क्या हो गया, अपना गतिविधि हो गया। इसको आपको यहाँ पे बता देना है। पर्यावरण संरक्षण में शिक्षक की भूमिका पर प्रकाश डालें। पर्यावरण संरक्षण यानी कि आपका क्या रोल हो सकता है, तो आप बच्चों को बताइएगा कि गंदगी से क्या होता है, सफाई क्यों करना चाहिए, नाला को खुला हुआ क्यों नहीं, क्यों छोड़ना चाहिए और क्यों नहीं चाहिए, ये सारा कुछ आप बताइएगा। अत्यधिक पेड़ क्यों लगाना चाहिए, तो ये सब जो आप बता रहे हैं, बच्चों में जो जागृति आप पैदा कर रहे हैं, बच्चों की जो आप चाह और उसकी इच्छा को आप चरम सीमा पर पहुंचा रहे हैं, तो आपका क्या है, पर्यावरण संरक्षण करने में एक आपका अहम भूमिका है, जो एक शिक्षक जब चाहे जैसे चाहे कर सकते हैं। शिक्षक क्या है, शिक्षक बहुत बड़े चीज़ है। भले ही पैसे के मामले में और किसी भी तरह से शिक्षक को इज्जत नहीं मिलती है, पर एक बात सोचिएगा, अगर कोई ना कोई शिक्षक आपके लाइफ में है तभी आप यहाँ पर हैं। आप अपने जीवन के ता उम्र तक शिक्षक के साथ घिरे होते हैं। जो भी व्यक्ति आपको दो शब्द बता रहा है आपके लिए क्या है, वो शिक्षक ही है। पर मैं आपका दोस्त हूँ, मैं भी स्टूडेंट हूँ।
मैं टीचर नहीं हूँ। पर्यावरण अध्ययन में आकलन करने के मूलभूत तरीकों पर प्रकाश डालें। देखिए, पर्यावरण अध्ययन में आकलन करने का दो मेन विधि होता है, अंकन और ग्रेड। अंकन मतलब पॉइंट देकर और मतलब कि उसमें नंबरिंग कर कर और ग्रेड में ए बी सी डी इस तरह से ग्रेड देकर। तो ये दो तरीके को हम लोग अपनाकर पर्यावरण अध्ययन में आकलन करते हैं। ठीक, आकलन से पता चलता है कि कौन बच्चा कहाँ तक है। सतत एवं व्यापक मूल्यांकन की विशेषताओं को लिखें। देखिए, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन मूल्यांकन का हमको विशेषता लिखना है तो क्या होता है? तो मूल्यांकन करने का मतलब हो गया कि आप किसी का चेक कर रहे हैं कि वो कहाँ तक जान रहा है। ठीक, इसमें क्या होता है, इसका विशेषता पूछ रहा है। तो इसमें मान लीजिए कि आप किसी बच्चे का मूल्यांकन कर रहे हैं, ठीक है, तो बच्चे का आप मूल्यांकन किए, मार्क्स के अनुसार किए, तो बच्चे का क्या इम्प्रूवमेंट है, तो विशेषता क्या क्या होगा इसका, दैनिक शिक्षण योजना, आप उससे पूछताछ कीजिएगा, उसका अवलोकन कीजिएगा, उसके बाद अपना उसका क्या कीजिएगा, उसे आप प्रश्न पूछिएगा, आप उससे प्रोजेक्ट या गतिविधि उससे आप करवाइएगा, बच्चे के बारे में राय विचार उससे पूरा पूछकर, उसके परिवार के बारे में पूछकर उसका क्या बनाइएगा, चाइल्ड पोर्टफोलियो बनाइएगा, प्रोजेक्ट विधि का आप उसके साथ आप काम करवा सकते हैं। तो ये सब अपना क्या है, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन का विशेषता है। पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण शास्त्र में उपयोग होने वाली शिक्षण विधियां कौन कौन सी हैं, किसी एक विधि के महत्व पर प्रकाश डालें। तो देखिए, सबसे पहला तो अपना एक शिक्षण विधि खुद हो गया, फिर परियोजना विधि यानी कि प्रोजेक्ट विधि हो गया, उसके बाद प्रयोग प्रदर्शन विधि हो गया, उसके बाद अपना खेल विधि हो गया। और इसमें से किसी एक को आपको डील कर देना है। मैंने आपको परियोजना विधि के बारे में बताया है, उसको आप डील कर दीजिएगा। एन सी एफ 2005, तो देखिए एन सी एफ कहने का मतलब क्या हो गया, नेशनल करिकुलर फ्रेमवर्क। इसमें क्या होता है, तो देखिए एन सी एफ यानी कि राष्ट्रीय पाठचर्या रूपरेखा। इसमें क्या होता है कि ज्ञान के सृजन पर नई रोशनी डाली, जिसके अनुसार ज्ञान अनुभवों के विश्लेषण स्वयं करके समझने एवं किसी बात का अर्थ क्या हो सकता है उसकी व्याख्या करने की एक प्रोसेस है, यानी कि एक प्रयास है। बच्चा पर्यावरण से जो चीज़ सीख रहा है, बच्चा अपने आसपास में पेड़ देख रहा है, मिट्टी देख रहा है, फल देख रहा है, बहुत कुछ देख रहा है, उसको जाकर अपने वो विद्यालय परिसर के अंदर अपने कक्षा के अंदर में जाकर उस चीज़ को जब सुनता है शिक्षक के सामने से, तो वहाँ पे दोहराया जाता है, तो उसको और ज़्यादा उस चीज़ समझ में आती है। तो ये अपना एन सी एफ का मेन चीज़ था। अब एन सी एफ में क्या है कि इसका कुछ थीम होता है, इसके मेन छः थीम होते हैं: परिवार, मित्र, आसपास का वातावरण, भोजन, आवास, जल, यात्रा, कुछ करना एवं बनाना। एन सी एफ के छः थीम होते हैं, इसको ध्यान से सुनिएगा, रेगुलर आपके सीटेट में ही पूछे जाते हैं। एन सी एफ के छः थीम कौन कौन से होते हैं, तो परिवार, मित्र और आसपास का वातावरण एक, नंबर टू भोजन, नंबर थ्री आवास, नंबर फोर जल, नंबर फाइव यात्रा, नंबर सिक्स कुछ करना एवं बनाना। ठीक है, शिक्षा में नवाचार यानी कि शिक्षा में क्या अपना नया नया चीज़ आ रहा है तो आप देखते हुए आजकल अपना स्मार्ट क्लास हो गया, आईटी का वो यूज करके बच्चों को पढ़ाया जा रहा है, विजुअल क्लास दिया जा रहा है। जितना कुछ आप अभी देख रहे हैं डेवलपमेंट, उस सारी चीज़ को आपको यहाँ पर लिख देना है। जनसंख्या वृद्धि से पर्यावरण पर प्रभाव, ये तो मुझे नहीं लगता है कि बताना पड़ेगा, क्योंकि आप लोग ऑलरेडी इंटरमीडिएट या ग्रेजुएट के स्टूडेंट होइएगा, तो जनसंख्या बढ़ने से पर्यावरण पर क्या इफेक्ट पड़ रहा है इस चीज़ को आप इजीली डील कर सकते हैं। तो ये था अपना F10। अब बहुत जल्द मैं आपको F11 और F12 यानी कि आपका जो दो सब्जेक्ट बचा है वो मैं आपके सामने में ला दूंगा। निश्चिंत रहिए, रिलैक्स रहिए, पर्व खत्म हो गया, बस प्ले लिस्ट को दो तीन बार देख लीजिए और कोई भी आपको वर्ड में किसी भी प्रश्न में प्रॉब्लम हो मुझे व्हाट्सअप कीजिए। और इन फ्यूचर या इन प्रेजेंट अगर आपको मेरे साथ काम करने का मन है तो आइए आगे बढ़िए, अपना नॉलेज शेयर कीजिए जिस तरह से मैं शेयर करता हूँ। आप भी स्टूडेंट हैं, मैं भी स्टूडेंट हूँ, आसपास और एक दूसरे के साथ मिलकर आगे बढ़ेंगे। धन्यवाद।